मोटर वेकल एक्ट में नए बदलाव आज से देश भर में लागो हो गए हैं पैनल्टी के रकम बढ़ा दी गई है नियम पहले तोड़ने पर पहले के मुकाबले अब जादा चलान भरना होगा सड़क पर स्तावधान बिना हेलमेट पहले जहां आपको 100-300 रुपे देने पड़ते थे वहीं अब आपको चुकानी पड़े की इसी कीमत 500-1500 रुपे में वहीं ट्रिफल राइडिंग में पहले 100 रुपे देने पड़ते थे तो वहीं अब आपको 500 रुपे देने पड़ेंगे pollution certificate ना होने पर जहां पहले आपको 100 रुपे चुकाने पड़ते थे अब यहां पर penalty ज़ादा बढ़ गई है और अब आपको 500 रुपे देना होगा बिना license पहले आपको 500 रुपे देने पड़ते थे लेकिन अब 5000 देने पड़ेंगे वही over speeding को लेकर जहां पहले 400 रुपे पैनल्टी रगती थी अब उसकी जगए पर 1000 से 2000 रुपे पैनल्टी लगेगी वही dangerous driving को लेकर जहां पहले आप 1000 रुपे पैनल्टी भरते थे तो वही अब 1000 से लेकर 5000 पैनल्टी लगेगी वही driving की वक्त mobile phone का अस्माल करना भी आपको भारी पड़ सकता है जहां पहले 1000 रुपे इसकी पैनल्टी देनी पड़ती थी तो वही 1000 से 5000 अब आपको पैनल्टी देनी पड़ सकती है गलत साइड गाड़ी चलाना भी भारी पड़ेगा क्योंकि पहले जहां 1100 रुपे देने पड़ते थे वही अब आपको 5000 रुपे चुकाने पड़ेंगे और शिराप पीकर गाड़ी चलाना जहां आपको पहले 2000 का इसमें फटका पड़ता था तो अब आपको सीधे फटका लगेगा 10,000 का वही सीध फेल्ट ना पहनना जहां पहले आपको 100 रुपे की चपत लगती थी तो वहीं अब आपको 1000 रुपे की कीमत चुकाने पड़ेगी ट्राफिक के रूल्स आपकी हमारी सुरक्षा के लिए होते हैं इसलिए बहतर है अगर हम नियमों का पालन करे ऐसा नहीं किया तो नुकसान आपका R9 TV के लिए Bureau Report